मेरे हमारा एक हेल्थ केर वर्कर है जो नर्सिंग अफसर है उसकी रिपोर्ट पोजिटिव आई है ये हेल्थ केर वर्कर यूरोलजी आईपीटी में काम कर रहा था और 24 तारिक को सबसे पहले इसको सिंटम्स डिवलप हुए जो की माइल्ड थे माइल्ड कॉफ और सोर जादा हुए तो इसने स्क्रीनिंग ओपीडी में रिपोर्ट किया वहां इसका संप्ल लिया गया और 25 तारिक की रात में उसकी रिपोर्ट पोजिटिव आई है इसके क्या कारण हो सकते हैं इसका कारण अभी तक यही समझ में आ रहा है कि कोई इस्म्टमेटिक कैरियर इसके आगे के स्ट्राटिजी क्या हुगी है एमस में आप हमारी स्ट्राटिजी यह है कि चुकि यह यूरालीजी आई-पीटी में काम कर रहा था तो हमको वहां के सारे स्टाफ को वह जितने भी पेशेंट्स महां पर एड्मिट हैं सभी की टेस्टिंग करानी है तो संपिल लिया जाएगा और उसको भेजा जाएगा पेशेंट्स को जब रिपोर्ट उनकी निगेटिव आएगी उसके बाद ही उनको डिश्चार्ज वहां से किया जा सकता है कोई भी निया पेशेंट उस ब्लॉक में नहीं लिया जाएगा उस पूरे ही ब्लॉक को हम लोग क अब इसको का रिजल्ट आ जाएगा उसके अनसार फिर काम किया जाएगा उसके अपिड़ी है जो बीज में शुरू की थी पेशेंट्स के लिए उस पे मतब बढ़ाएंगे आप मतब जारी रहेगी या पिर हम कहीं करेंगे एमस की जो जैनल एक ओपिडी हम लोग ने